Hello students, welcome back to the channel. और अभी हम लोग डिस्कस करेंगे लिटरेरी डिवाइसेस, ठीक है। आज जो है हम लोग डिस्कस करेंगे लिटरेरी डिवाइसेस जो कि class10 के जो टर्म वन एग्जामिनेशन में उसके एमसीक्यू के टाइप फॉर्म में पूछा जा सकता है। इसीलिए मैं आपको जो जो class10 में आए हुए लिटरेरी डिवाइसेस है वो वो मैं आपको डिस्कस करवाऊंगा। हमारे पास तो बहुत सारी लिटरेरी डिवाइसेस होते हैं जो जो, लेकिन हमारे पास जो class10 में काम आने वाले लिटरेरी डिवाइसेस हैं जिसको आप फिगर ऑफ स्पीच भी बोलते हो, वो हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर नहीं किया तो प्लीज़ डू दैट, ओके। आप इतना कर लोगे मुझे पता है। तो चलिए डायरेक्ट हम लोग टॉपिक से स्टार्ट करते हैं कि लिटरेरी डिवाइसेस हमारे टॉपिक्स में कितने प्रकार के होते हैं और लिटरेरी डिवाइसेस होते क्या हैं जनरली, ठीक है। चलिए अब देख लो, अभी मैं आपको यहाँ पे टॉपिक क्या-क्या बताने वाला हूँ। इंट्रोडक्शन बताऊंगा लिटरेरी डिवाइसेस के बारे में, सिमिली के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि ये सिमिली होता क्या है, फिर मेटाफर हम लोग जानेंगे, ठीक है, फिर पर्सोनिफिकेशन जानेंगे, फिर सिम्बोलिज्म जानेंगे, ठीक है, ये जो एपोस्ट्रॉफी है उसके बारे में जानेंगे, हाइपरबोल जो आपके सिलेबस में नहीं है, ये आपके सिलेबस में और ये आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। अब देखो एलिट्रेशन आपके सिलेबस में है, इसको देखेंगे, रिफ्रेन जानेंगे, ऑक्सीमोरॉन आपके सिलेबस में, इसको जानेंगे, ठीक है। आयरनी आपके सिलेबस में है जो कि फर्स्ट चैप्टर में ही है, द लेटर टू गॉड में ही, अ लेटर टू गॉड में ही आपका आयरनी दिया गया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे और कुछ नहीं है, बस इतना ही हम लोग को जानना है। हाँ एक और चीज़ है ओनोमोटोपिया हम लोग दे-, देखेंगे और एक इमेजरी भी देखने वाले हैं यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जस्ट हम लोग एक छोटा सा इंट्रोडक्शन के साथ स्टार्ट करते हैं कि लिटरेरी डिवाइसेस होता क्या है ना स्टूडेंट्स, है ना, उसके साथ स्टार्ट करते हैं। देखो बेसिकली लिटरेरी डिवाइसेस को हम लोग फिगर ऑफ स्पीच बोलते हैं और हिंदी में इसको अलंकार बोलते हैं। यानी कि किसी भी चीज़ को क्या करना, एकदम पूरी तरह से ब्यूटीफुल अलंकृत करना, सुंदर बना देना, ठीक है। लिटरेरी डिवाइस क्या है, it is a departure form of ordinary form of expression, ordinary clause in ideas to produce greater effect. एक ग्रेटर इफेक्ट अपने आइडियाज़ को दिखाने के लिए, अपने आइडियाज़ को एकदम, आ, एकदम जोरदार बनाने के लिए, अपनी बातों को एकदम सटीक तरीके से कहने के लिए एक प्री डिपार्चर होता है जिसको हम लोग लिटरेरी डिवाइसेस कहते हैं, या फिर फिगर ऑफ स्पीच या फिर अलंकार इसको बोलते हैं, जिसकी मदद से जो काव्य पंथ है या फिर जो आपके पोयम है उसमें क्या किया जाता है ना, उसमें, अ, उसको सजाया जाता है, संवारा जाता है, ए, ठीक है। अब देखो literary devices, uh, can be classify on the basis of कितने इस टाइप में जो है A B C four types में से क्लासीफाई कर सकते हैं। दैट इज क्या होता है, पहले रिसेम्बलेंस होता है इन द स्माइल, मेटाफर, ऐसे करके। कॉन्ट्रास्ट में यानी कि कोई दो चीज़ें एक साथ कॉन्ट्रास्ट कर रही हो, जैसे एंथेसिस में और एपिग्राम में, जो कि आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। तो हम लोग तो ये पहले देखेंगे सिमिली और मेटाफर जो कि रिसेम्बलेंस के अंदर आता है, ये आपके सिलेबस में दिया गया, ठीक है। फिर एसोसिएशन और ये सेंटेंस, ये आपके, अ, सिलेबस में नहीं है। तो डायरेक्ट हम लोग स्टार्ट करते हैं जो आपके सिलेबस में है, दैट इज सिमिली। तो सिमिली के साथ स्टार्ट करते हैं। तो सिमिली क्या होता है ना, सिमिली को हम लोग हिंदी में उपमा अलंकार बोलते हैं। और ये जो सिमिली है ये कंपैरिजन होता है between two different kind of objects, ठीक है। ये क्या होता है ना, दो चीज़ों के बीच का हम लोग कंपैरिजन कर रहे होते हैं और at least one point in common, दोनों में एटलीस्ट वन पॉइंट एक चीज़ कॉमन होती है, ठीक है। दो चीज़ों का कंपैरिजन हम लोग करते हैं, जैसे कि एज, लाइक और ये सारे वर्ड, सो, इन सारे का यूज़ करके जब हम कंपैरिजन करते हैं तब उसको सिमिली बोलते हैं, ठीक है।
क्या होता है सिमिली? जब हम लोग कंपैरिजन करते हैं यूजिंग एज, लाइक और सच, सो, ऐसे वर्ड्स का जब हम यूज करते हैं तब कंपेयर करते हैं। जैसे as like as sun, as shining bright as moon, so ऐसा जब हम लोग, अ, कंपैरिजन करते हैं तो उसको बोलते हैं सिमिली, जहाँ पे एज लाइक वगैरह का यूज करते हैं। एग्जाम्पल देख लो, अ, अ, students, as proud as a peacock, एकदम पीकॉक की तरह है ना, एज बोल्ड एज ब्रास की तरह एकदम पूरा बोल्ड है तुम, सो इस टाइप से, ठीक है। अब देखो, न, a comparison of two things the same kind is not simile. अगर कंपैरिजन दो थिंग अगर सेम हो जाए ना, सेम चीज का हम लोग कंपैरिजन कर रहे हैं कि आप पीकॉक पीकॉक की तरह दिखता है, इस टाइप में वो क्या हो जाता है, वो सिमिली नहीं है। बट हम जब ह्यूमन वगैरह की या फिर किसी की जब दिखते हैं कि as proud as peacock, as bold as brass, brass की तरह एकदम पूरा बोल्ड मजबूत है ना, तो इसको बोलते हैं सिमिली। लेकिन जब हम सेम काइंड की अगर वहां पे कंपैरिजन कर दे तो वो सही बात नहीं होती वहां पे, ठीक है। अब मेटाफर के बारे में जानते हैं स्टूडेंट्स। मेटाफर जो है दूसरा लिटरेरी डिवाइसेस है जो कि आपके पो-, अ, पोएम में आया हुआ है। When comparison between two themes if they were one, दो चीजों का कंपैरिजन करते हैं और वो एक, अ, जब वो क्या है, if they were one. और यहाँ पे जो है हम लोग एज लाइक का यूज नहीं करते हैं, बस इतना याद रखिए स्टूडेंट्स, जहां पे एज लाइक का यूज नहीं करेंगे वो मेटाफर, और जहां पे जो है कंपैरिजन में एज लाइक का यूज करेंगे वो होता है सिमिली, ठीक है। अब इस, आ, आ, देखिए इसका example, the camel is ship of the desert. बोला जा रहा है camel is ship of the desert, यानी कि कैमल जो है शिप है डिजर्ट का। यहाँ पे ऐसा नहीं बोल रहा है the camel is like as the ship of the desert, ऐसा नहीं बोल रहा है, यहाँ डायरेक्ट बोल रहा है कि, आ, camel is the ship of the desert, direct बोला जा रहा है, इसलिए ये क्या है आपका, that is metaphor है, ठीक है स्टूडेंट्स, ये क्या है आपका मेटाफर है। Life is a dream, life क्या है, एक सपना है। यहाँ पे एज लाइक नहीं, life is like a dream या एज ऐसा यूज नहीं किया गया, लाइफ को डायरेक्ट ड्रीम से कंपैरिजन किया गया, that is आपका यहाँ पे मेटाफर आ जाता है। पर्सोनिफिकेशन स्टूडेंट्स क्या, पर्सोनिफिकेशन क्या, पर्सोनिफिकेशन एक लिटरेरी डिवाइस है, अट्रीब्यूटिंग ह्यूमन कैरेक्टरिस्टिक्स को बताता है, इमिटिंग ऑब्जेक्ट और एनिमल्स। जहां पे एनिमल्स के लिए हम लोग ही she, अ, यूज कर देते हैं, हालांकि एनिमल्स के लिए it use होता है, जहां पे हम लोग उसे क्या करते हैं, ह्यूमन बिहेवियर से कंपैरिजन कर देते हैं ना, पर्सोनिफिकेशन। इसको बोलते हैं स्टूडेंट्स मानवीकरण अलंकार, यानी कि मानवीकरण यानी कि मानवों की तरह, यानी कि ह्यूमंस की तरह जब हम लोग दिखाते हैं किसी भी एनिमल्स को तो, या फिर किसी भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट को, तो उसको बोलते हैं पर्सोनिफिकेशन। जैसा कि हम लोग ह्यूमन से कम, अ, कंपेरिजन यहाँ कर रहे हैं। आपके, अम, बुक में भी ये आया हुआ है अ टाइगर इन the zoo में, ठीक है, हम लोगों ने उसके लिए ही, अ, का यूज किया है टाइगर इन the zoo जो आपका पोएम है, ठीक है। Poets commonly use this technique to create images create कर सके रीडर के माइंड में और एक ग्रेटर सेंसरी अपील कर सके, इसलिए पर्सोनिफिकेशन का यूज होता है। एग्जाम्पल देख लो स्टूडेंट्स यहाँ पे, in this line the poet has personified autumn as an old man, ठीक है, इसमें जो है ऑटम को जो है इन लाइंस में क्या किया गया है, ओल्ड मैन से कंपैरिजन किया गया है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए अब देखिए सिंबोलिज्म। सिंबोलिज्म क्या होता है ना स्टूडेंट, सिंबोलिज्म एक टाइप का पोएटिक डिवाइस है which is use to represent और रिकॉल समथिंग, जिसको यूज करके हम लोग समथिंग रिकॉल का यूज करते हैं या फिर रिप्रेजेंट करते हैं as possessing similar quantities specially object जो कि रिप्रेजेंट कर रहा हो एब्स्ट्रैक्ट आइडिया और थॉट या क्वांटिटी को, है ना। हम लोग क्या करते हैं ना इस पोएटिक डिवाइस का यूज करके जो किसी भी चीज को प्रेजेंट करते हैं, सिंबल करते हैं एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज को, थॉट्स को, ठीक है। अब देखो example the road not taken, जो कि, अ, आपके, अ, आपने पढ़ा भी होगा क्लास नाइन्थ में, the road not taken इस पोएम में क्या होता है, the road symbolises journey and the frog symbolises here two choices make the journey, है ना, इस टाइप से, ठीक है स्टूडेंट्स। यहाँ पे अलग अलग एग्जाम्पल्स भी दिया हुआ है। एपेस्ट्रॉफी, एपेस्ट्रॉफी क्या होता है ना स्टूडेंट्स, एपेस्ट्रॉफी अब क्या होता है, it is a direct address to the dead. ये क्या होता है, एक डायरेक्ट एड्रेस किया जाता है टू the dead, ठीक है, और the absent things को, और पर्सोनिफाइड ऑब्जेक्ट और आइडिया को पर्सोनिफाई किया। ये एक टाइप का पर्सोनिफिकेशन है जहाँ पे हम लोग डेड ऑब्जेक्ट या फिर एब्सेंट को हम लोग क्या करते हैं वहाँ पे पर्सोनिफाई करके दिखाते हैं एपोस्ट्रॉफी में, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल देख सकते हो, ओह ancestors what would you say about this matter, है ना, सो लाइक this. और यहाँ पे एक शेक्सपियर का यहाँ पे लिया गया है आपका कोट, इसको भी देख सकते हो, ठीक है। इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं एपोस्ट्रॉफी में, ये एक डायरेक्ट एड्रेस होता है डेथ और एब्सेंट पर्सोनिफाई किया जाता है ऑब्जेक्ट या एरिया को, ठीक है स्टूडेंट। चलिए दूसरा जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट class10 के लिए लिटरेरी डिवाइसेस है एलिट्रेशन। अब एलिट्रेशन क्या है, alliteration is the occurrence of the same sound at the beginning and the adjacent closely connected words. Alliteration सिर्फ बोल देते हैं यहाँ वॉवेल साउंड्स, लेकिन alliteration is not about vowel sound, यानी कि शुरू में जो भी साउंड रिपीट कर रहा हो ना वर्ड्स में तो वो जो है वो सेम कहलाता है एलिट्रेशन, ठीक है स्टूडेंट्स। इसको बोलते हैं अल-, कौन सा अलंकार बोलते हैं इसे, अनुप्रास अलंकार बोलते हैं, यानी कि यहाँ पे वर्णों की आवृत्ति हो रही है, यानी कि यहाँ पे जो है कौ-, जो वॉवेल साउंड्स है वो क्या करते हैं यहाँ पे रिपीट होते हैं, यहाँ पे वॉवेल साउंड्स क्या होते हैं, रिपीट होते हैं एलिट्रेशन में स्टूडेंट्स। एग्जांपल देख लो students, with many a curve my blankets I freight, by many a field, and a fallow. यहाँ पे देखो फील्ड में एफ और फेलो में एफ, दोनों जगह एफ एफ का हो रहा है ना, तो ये एलिट्रेशन है। अब यहाँ देखो and a many fairy four land, यहाँ फिर एफ है स्टार्टिंग हो रहा है, यहाँ भी एफ से स्टार्टिंग हो रहा है। फिर देखो with willow weed and mellow, यहाँ पे देखो डब्ल्यू डब्ल्यू एंड डब्ल्यू से स्टार्टिंग हो रहा है, सो इसमें क्या है स्टूडेंट्स, एलिट्रेशन है, यानी कि यहाँ पे अनुप्रास अलंकार है। चलिए आगे चलते हैं। अब आप में है रिफ्रेन, आपके सिलेबस में रिफ्रेन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है बट इसे पढ़ना है, ठीक है। चलिए रिफ्रेन क्या है, refrain is a form of repetition, ये भी एक फॉर्म ऑफ रिपीटेशन ही है पोएम में, but with the same line और a part it is repeated at the end of each verse. यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट्स ना, वो एलिट्रेशन में कि वहाँ पे सेम वर्ड्स रिपीट हो रहे थे, उसका जो फर्स्ट लेटर था वो रिपीट हो रहा था, बट रिफ्रेन में क्या होता है इन पोएम सेम लाइन का जो पार्ट है वो रिपीट हो जाता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं, अ, रिफ्रेन। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो students, the line for man may come and the man may go but I go when forever. देखो मैन मे कम और मैन मे गो, यहाँ पे देखो एम एम एम, देखो पूरा पूरा वर्ड रिपीट हो रहा है, मैन मैन और मे मे दोनों वर्ड्स यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं, सिर्फ यहाँ पे सिर्फ पहला वर्ड नहीं, पूरा का पूरा वर्ड यहाँ पे रिपीट हो रहा है, तो that is comes under refrain student, ठीक है। It is repeated poem the brook by अल्फ्रेड लॉर्ड, ये इन्होंने ये दिया गया था कि जो for man may come and man may go, यानी कि मैन मे और मैन में दो बार रिपीट हो रहा है, यानी कि यहाँ पे क्या है, रिफ्रेन है, ठीक है स्टूडेंट्स। आगे चलते हैं, बहुत ही ज़्यादा class10 के लिए इंपॉर्टेंट ऑक्सीमोरॉन। तो ऑक्सीमोरॉन क्या है, it is a small, ये क्या है, एक स्पेशल फॉर्म ऑफ एंथीसिस है। ये क्या है स्टूडेंट्स, ऑक्सीमोरॉन एक स्पेशल फॉर्म ऑफ एंथीसिस है whereby two contradictory qualities are predicted. यहाँ पे दो कॉन्ट्राडिक्टिव, अ, क्वालिटीज को दिखाया जाता है, ठीक है, जो सेम थिंग्स के लिए। जैसे कि स्टूडेंट्स आप बोल रहे हो दो कॉन्ट्राडिक्टिव थिंग्स, यानी कि ऑक्सीमोरॉन में क्या होता है, आप लाइफ बोल रहे हो, लाइफ एंड डेथ, एंड ना लगा करके लाइफ डेथ बोल रहे हो डायरेक्ट स्टूडेंट्स, लाइफ डेथ यानी मरा हुआ और जिंदा हुआ भी। टाइगर इन जू में, अ, जू में आपका एक क्वेश्चन आया है क्वाइट रेज, यानी कि शांत भी और गुस्सा भी, ऐसा हो सकता है नहीं। तो ये दो अपोजिट थिंग है जो कि एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, तो वो ऑक्सीमोरॉन है, ठीक है। सो इनोसेंट एज आर्च, यहाँ इनोसेंट भी बोल रहा है और आर्च जैसा बोल रहा है ना। सो क्लिंकली सिंपल, यानी कि क्लिंकली भी बोल रहा है और सिंपल भी बोल रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से स्टूडेंट्स देखो, तो जैसे कि मैंने आपको पोएम से भी समझा दिया है जो कि आप में आया, एपिग्राम आपके सिलेबस में नहीं है तो नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट जो आपके फर्स्ट चैप्टर में आया हुआ, हालाँकि पोएम में नहीं आया, आयरनी जान लेते हैं स्टूडेंट्स, आयरनी क्या होता है। तो it is a mode of speech in which real meaning, जो रियल मीनिंग है ना उसको एग्जैक्टली अपोजिट बताया जाता है लिटरेरी कंप्लीट में, ठीक है। रियल मीनिंग को अपोजिट है, यानी कि हुआ कुछ और है, होता यहाँ कुछ और है, यही आयरनी है। जैसे लेटर टू गॉड में आपने देखा होगा कि उसने बंच ऑफ क्रुक्स बोल दिया, बट उन्होंने तो उसकी हेल्प की थी, बट उसे पता नहीं था, तो यही उसका आयरनी है स्टूडेंट्स, ठीक है। तो देखो example, the mother will be happy to hear what you have done now when mother will not be, uh, at all happy, है ना। आप सोच रहे हो कि मदर हैप्पी होगी, बट मदर ने हैप्पी हुई नहीं, आपने जो काम किया उससे मदर हैप्पी होगी ऐसा आपने सोचा, लेकिन मदर हैप्पी हुई ही नहीं। नाइस वेदर आपने बोला व्हेन it is raining, है ना, नाइस वेदर, आपने वेदर को अच्छा सोचा, बट वो फिर क्या हुआ, रेन होना शुरू हो गया। तो इस टाइप से जो है आप कॉन्ट्राडिक्टिव चीज़ होती है, हाँ होता हमेशा यहाँ अपोजिट है, है ना। यानी कि लेंचो का जिसने हेल्प किया था, यहाँ पे क्या हो रहा है ना, लेंचो ने ही उसे क्या हुआ, बंच ऑफ क्रुक बोल दिया, सो लाइक that. दूसरा class10 के लिए बहुत अच्छा ये है ओनोमोटोपिया। ओनोमोटोपिया क्या है ना, एक वर्ड और the grouping of word limits the sound is describing suggestion in source object, ठीक है। ये क्या होता है ना, लिमिट का, अ, ग्रुप होता है जहाँ पे साउंड्स कर रहा है, जैसे क्लिक, ब्लंक, क्लैंग, बस, बैंग, ये सारे जो वर्ड्स है वो ऐसे रिपीट हो रहे हैं ना, यहाँ पे ओनोमोटोपिया एक साउंड दे रहा है, एक ग्रुपिंग है, एक साउंड दे रहा है, तो वो क्या आता है, कम्स अंडर ओनोमोटोपिया, है ना। ये सारे क्या दे रहे हैं, एनिमल के नॉइजेज वगैरह जो है, ये जो सारी चीज़ें जो नॉइजेज है, जो साउंड है, जो ग्रुप्स हैं, वो क्या होता है अंदर, कम्स अंडर ओनोमोटोपिया। स्टूडेंट्स इमेजरी भी आपके आया हुआ है, अ, सिलेबस में, तो इमेजरी को डिस्कस करते हैं। तो imagery is use to vivid और फिगरेटिव, ठीक है। इमेजरी का यानी कि ये देख लो सिंपल से इमेजिन करना किसी भी चीज़ को, है ना। जैसे कि, अ, या मान लो कि ऑब्जेक्ट को, एक्शंस को, रेफरेंसेस को, टच को, स्मेल को, हियर को, टेस्ट को, ये सारी चीज़ों को इमेजिन करना, उसका एक पिक्चर क्रिएट कर देना अपने माइंड में, वो क्या होता है, इमेजरी कहलाता है। यानी कि आप टाइगर इन द जू में बात करो तो टाइगर जू में है, बट आप इमेजिन कर रहे हो कि वो अगर होता जंगल में तो होता तो, है ना, यहाँ पे ऐसा आप इमेजिन कर रहे हो, तो यहाँ टेस्ट, स्मेल, ऐसा पिक्चर बना लेना ना किसी भी चीज़ का, इमेजरी कहलाता है, ठीक है स्टूडेंट्स। वो क्या कहलाता है, that is called as imagery. So students, इतना ही था आपके सिलेबस में जितना POETIC DEVICES मैंने आपको बता दिया है। So thank you for this session, and आपको सेशन पसंद, if you like the session let me know, and please do like, subscribe and share with it your friend too, and, uh, we'll meet in the next video with the next topic. Till then, take care and bye bye.